हाँ जी आ गए फिर डेप्रीशिशन वापिस से सीखने के लिए तो चलिए आज डेप्रीशिशन का एक ऐसा क्वेस्टन करेंगे because today is the fourth class, तीन classes आपके पास आ चुकी है पहली class में basic सीखे थे, दूसरी class में normal question कया था, तीसरी class में machine sale करना सीखा आज एक step और आगे क्योंकि taking one step at a time makes us better और आज हम multiple machines with sale सीखेंगे और ये question आपको perfect बना देगा कल एक question और करेंगे SLM का और SLM खतम then we'll move forward towards WDV and इसके बाद हमार बाद जादा chapters नहीं है rectification है, financial statements है वो भी जल्दी-जल्दी हो जाएंगे but मैं तो जितना time लेना है conceptual clarity के साथ लेके चलूँगा exams हमारे Feb March में ही होने है मेरे साथ-साथ सीखते चलो बढ़िया बनाते चलेंगे चलिए, let's begin चलो यार, शुरू करते हैं आज का question बहुत excellent है बिल्ला cotton mills, क्या करना है इसके अंदर show the machinery account for past 3 years 3 साल का machinery account बनाना है आओ sir 3 साल का काम मतलब अच्छा question 3 साल का ही question आना चाहिए exam में भी अगर आपका teacher आपको 3 साल से जादा का काम दे रहे है for 6 marks तो definitely वो बच्चों के ऊपर थोड़ा सा pressure create करेगा क्योंकि यह time bound exam होता है हमारा, हमारे पास पूरा समय तो नहीं है और students को थोड़ा सा जब भी paper frame करते है teachers although consider करके चलते हैं बच्चों की तरह बट फिर भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि हमारे बच्चों को sufficient time मिले हमें concept चेक करने हैं बच्चों के ना कि कोई race देखनी है कि बच्चे के number कैसे आ रहे हैं तो भी जस्ट हाब टू चेक दपांसेप्ट डेट पर्टिकुलर्स अमाउंट डेट पर्टिकुलर्स अमाउंट राइट मशीनरी अगाउंट बेटा एक asset account है debit side में बढ़ जाएगा credit side में कम हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से आपको चीज़े बनानी है ठीक है मैं सबसे पहले एक framework question का जरूर बनाना चाहूंगा कि क्या कहां पर हुआ है ताकि मुझे बार-बार question ना पढ़ना पड़े as always GST कभी भी आएगा you just have to ignore GST में आपको कुछ नहीं करना ठीक है बिल्ला cotton mills purchased the machinery on 1st August for 90,000 1st August 2020 में ठीक है सर 1st August 2020 में हमने एक machine purchased करी है 90,000 रुपीज की purchased for 90,000 लियर एंड चेक कर लूँ मैं कब होता है 31st March को होता होगा most probably depreciation 20% परना नम original cost, original cost का मतलब SLM और books close होती है 31st March पे अब देखो 3 साल का मुझे काम करना है तो सबसे पहले close होगा 31st March 21 then close होगा 31st March 22 and then close होगा 31st March 23 ये 3 साल का काम है right 2020 में शुरू हुआ तो पहला साल 21, दूसरा साल 22, तीसरा साल 23 okay machine खरीदा कितने का था 90,000 रुपीज का ठीक है सर यहां तक चीज़ें सही है build a cotton mills purchase a machine on 1st August for 90,000 on 1st October 21 देखो October 21 another machine for 40,000 अब October 21 कब आएगा बिटा March 21 के बाद ही आएगा तो March 21 के बाद यहां पे कहीं पे 1st October 21 पे हमने खरीदी एक second machine for rupees 40,000 ठीक है सर second year में भी हमने एक machine खरीदी है all right सही हो गया हमारा काम उसके बाद क्या हुआ है आरे चल जा भाई बुज़र्ग हो गए हो आप मुझे पता है बट फिर भी थोड़ा साथ दो 30th June 22 30th June 22 में क्या हुआ है it's sold off the first machine पहले वाला machine for 58,000 और एक नया machine खरीदा for 1 lakh ठीक है same date पे yes 30th June 22 अठावन हजार का बेच दिया 30th June कब आएगा बिटा मार्च के बाद 30th June 22 में हमने sale करा ये वाला first वाला machine यहाँ पे आके बेच दिया 58,000 में और एक machine और परचेस करा for rupees 1 lakh लो सर एक लाक रुपे का एक third machine और हमने बाई कर लिया ठीक हो गया और depreciation लगना है 20% पर अनम on the original cost ठीक है जी अब देखो बच्छो depreciation 20% लगना है original cost method है तो क्या मैं depreciation full year का निकाल के रख लूँ डेप on first machine डेप on second machine डेप on third machine सही है तो 90,000 पर 20% पूरे बैठता है 18,000 रुपे दूसरा machine कितने का लिया था 40,000 का इस पर 20% बैठता है 8,000 रुपे तीसरा machine कितने का लिया 1 lakh का इस पर 20% बैठता है 20,000 रुपे तो ये तीनों के depreciation बैठते हैं बट ये पूरे साल के हैं for full year अगर कम का लगाना होगा तो हम as per question चलते रहेंगे पूरे साल के depth 20-20% ये निकाल के रख लिए वे ने 90,000 पर 30,000 पर 40,000 पर 8,000 एक लाग पर 20,000 चलो let's start the question now question कहां से चालू होगा यहां से 1st August 2020 2020 August 1 to bank account हमने एक machine buy करा आपको पता है ना जब भी machine buy करते हैं तो debit side में लिखा जाता है asset भड़ता है जाए ठीक है कितने का buy करा 90,000 रुपीज का ठीक है sir कर लिया अब यहां से चले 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 यहां के रुकना पड़ा sir क्यों रुकना पड़ा year end हो गया 31st March 21 2021 March 31st depreciation लगेगा by depreciation अब देखो बिटा यहां पर बच्चे बहुत गलती करते हैं वो क्या गलती करेंगे वो बोलेंगे sir 90,000 का machine था 20% अठाराजार depreciation लग जाएगा बट यहां पर आपको एक logic समझना है यह जो depreciation अठाराजार यह पूरे साल का depreciation है बाबु machine पूरे साल यूज नहीं हुई है machine कब बाय करी है आपने date को ध्यान दो machine बाय करी है 1st August में ठीक है अगर August में बाय करी है तो August से March तक कितने months हुए August से count करो August, September, October, November, December 5 साल तो March महीने तो December तक हो गए जैन, February, March 8 months तो जो depreciation लगेगा बच्चा वो 8 months का लगेगा always consider जो depreciation लगता है वो इधर वाली date से इधर वाली date तक लगता है तो August से March तक 8 महीने तो पूरे साल का कितना depreciation बैट रहा है 18,000 तो 8 महीने का कितना बैटेगा 18,000 इंटू 8 बाइ 12 इस चीज का ध्यान रखना है आपको ठीक है तो हम ले लेते हैं 6 इंटू 2, 6 इंटू 3 3, 4, 12 बारा हजार उबे बैटेगा बैटा आट महीने का ठीक हो गया, depreciation लग गया, अब year end हो जाएगा तो balance निकाल दो बाइ balance carried down, यह depreciation समझ में आया क्यों क्योंकि August में बाइ करी थी ना यार, आट महीने का ठीक लगता है, 90 माइनस 12, 78 यह पहला साल खतम, first year हमारा खतम, first year में हमने बस एक machine बाइ करी थी, उस पर ठीक लगाया और हमारा काम हो गया, first year का देखो ठीक है, अब second year चालू होगा इस balance के साथ, 2021, April 1, 2 balance brought down, अब देखो बचों अब यह April 1 पे आ गया balance, यानि अब यह machine पूरा साल यूज होगी second year में, right? 78,000 rupees की machine हो चुकी है, चलो जी, यहाँ तक का का काम हो गया हमारा, अब यहाँ से चले, यहाँ रुकना पड़ा, first October पे, sir क्यों रुकना पड़ा? क्योंकि एक machine और खरीद ली हमने, October 1, 2 bank account, machine number 2, कितने की खरीदी? 40,000 rupees की, आप देखो, एक की जगा, दो machine आपके पास, यह पहले वाली, यह दूसरे वाली, तो आपको numbering करके चलनी है, कि कौन सी पहले वाली है, कौन सी दूसरे वाली है, ताकि confusion ना हो, यह हो गया, चलो sir, हमने buy कर ली एक machine और, चलो जी, चलते गया, चलते गया, चलते गया, यह हो गया, year end, 31st, March 22, 2022, March 31st, by depreciation account, अब बच्चों जैसे आपके पास एक mobile है, तो एक की value कम हो रही है, इस साल आपने सपोज यह एक और ले लिया, तो अब दोनों की value कम हो रही है ना, है ना, तो depreciation अब 2 लगेंगे हमें, क्योंकि हमारे पा depreciation अलग, second का depreciation अलग, first वाली machine का depreciation, April से, क्योंकि अब तो पूरा साल use होगी, April से March, तो पूरे साल का always calculate करके रखावा है, 18,000, first का तो हो गया, 18,000, this is for full year, full year, FY मतलब full year, ठीक है, दूसरा machine अभी buy किया था, October में, यह कब buy किया, October में, तो October से March, कितने महीं है, October, November, December, January, January, March, 6 months, इस पर डेप लगेगा, फिलहाल 6 months का, depreciation हमेशा left date से right date तक, यह याद रखना बिटा, ठीक है, यहीं पर गलती होती है, October से March, for 6 months, कितना पूरे साल का 8,000 लिखावा है, पूरे साल का 8,000 तो 6 महीने का 4,000, कैसे निकाला, 8,000 into 6 by 12, यह 6 महीने का निकाला, टोटल डेप हो गया, 22,000, दोनों मशीन पर कितना डेप लगा, 22, फिर अब आप दोनों का balance निकालोगे, इस ही date पर, March 31 पर, by, balance, carried down, balance कैसे निकलता है, बाभू, देखो, साल के शुरू में, पहले वाली मशीन, 78 की थी, 78 पर 18 का डेप लगया, तो कितने की बची, 60 की, और दूसरी मशीन 40 की थी, 40 पर 4 का डेप लगा, तो 36, 60 और 36, 96,000, यह हमारा दूसरे साल का का काम, complete, this was important, यह आपके लिए नया है, तो ध्यान से करना, ठीक है, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, एक, लाग, अठारा हजार, थर्ड और फाइनल यर, शुरुआत होगी, दो मशीनों के बैलन्स के साथ, 2022, मार्च 31, एप्रिल 1, अब देखो, साल के शुरू में ही आपके पास दो मशीने हैं, तो फिर आप इनका डेप्रिसेशन अगर यह बिकी नहीं, तो पूरे-पूरे साल का लग सकता है, मैं बाह ठीक है, अब थर्ड यर में क्या हुआ है, बड़े ध्यान से देखेंगे, चले-चले-चले, 30 जून पे रुकना पड़ा, सर क्यों रुकना पड़ा, क्योंकि एक मशीन बैच दी, पहले बाइ कर लो, क्योंकि बाइ करना हमेशा असान होता है, 30 जून, तो यहाँ पे है ना, तो 30 जून पे मैंने बाइ कर ली मशीन कितने की, 1 लाक रुपीज की, अब इसी डेट पे यह फॉर्स वाली मशीन सेल हो रही है, जून 30 पे हम फॉर्स वाली मशीन सेल अफ कर रहे हैं, तो इदर लिखना पड़ेगा, 2022, जून 30, अब सबसे पहले क्या लिखते हैं, बाइ बैंक, जितने की बिकी, कितने की बिकी, it was sold off for 58,000 I guess, yes, 58,000, 58,000 की तो बच्चा मशीन बिक गई, अब देखो ज़रा, एप्रिल से लेके, जून तक आपने इसको यूस भी करा, तो पूरा एप्रिल, पूरा मे, पूरा जून, क्योंकि जून 30 है, तो पूरा जून 3 का डेप भी लगना चाहिए, तो हमें यह आपर लिखना पड़ेगा, by depreciation, for how many months, 3 months, sir, पूरे साल का इस पर 18,000 लग रहा था, तो 3 महीने का कितना बैठेगा, 4500, 18,000 into 3 upon 12, 4500, yes, 4500 रुपे का इस पर डेप लगा, अब आप देखो बिटा, मशीन 60,000 की थी शुरू में, मश 60 पे कितना डेप लग गया, 4500, तो मशीन कितने की हो गई, 55,500 की हो गई, 55,500 की हो गई, और 55,500 वाली मशीन आप कितने की बेच रहे हो, 58,000 की बेच रहे हो, तो कम वाली चीज जादा की बेच रहे हो, 55,500 वाली मशीन, 58,000 की, तो 25,000 रुपे का profit आ गया, 2500 का profit आया या नहीं आया 2500 का profit आ गया मैंने आपको कल भी बताया था profit भी आ सकता है तो profit आया तो हम उदर नहीं लिखेंगे statement of P&L इधर लिखेंगे 2 statement of P&L 2500 ये क्या आया profit ये आपका profit आ गया ठीक है बेटा अब देखो कैसे निकाला 60,000 में से ये माइनस कर दो और ये माइनस कर दो ये दो चीज़े माइनस करी तो 2500 का profit आ गया परफेक्ट हो गया यहां तक देखो बड़े ध्यान से समझो इसको 60,000 में से वो माइनस करी तो value negative में आ गयी थी negative value या नहीं profit इधर आ गया positive value आ थी तो वो loss आता वो मैं यहीं पर लिख देता लो इसका screenshot फिर बस खतम होने वाला है question अब हमें आगे क्या करना है देखो अब हमें यहां तक का काम कर दिया sale भी कर दिया, purchase भी कर दिया बस अब year end 31st March 23 पर year end 31st March 23 2023 March 31st by depreciation year end पर डप लगाऊंगा sir कौन कौन से machine पर दो machine है मेरे पास अब बची वी, एक तो पुराने वाली है ठीक है, और एक नई machine है जो मैंने अभी खरीदी है सही है, तो depreciation दो machine हो पर second पर और third पर, second पर तो full year का पूरे साल का कितना बैट रहा है 8000 रुपे पूरे साल का 8000 रुपे यह second का डैप हो गया और third machine का डैप कितना है पूरे साल का कितना है बचों पूरे साल का है इस पर 20,000 रुपीज बट यह हमने अभी बाय करी है कब बाय करी है, जून 30 पर तो जून 30 पर, जून तो काउंट नहोंगा July, August, September, October, November, December, Jan, Feb, March 9 months का इस पर डैप लगाना पड़ेगा पूर 9 months पूरे साल का अगर 20,000 है तो 9 महीने का बैठेगा 15,000 20,000 इंटो 9 by 12 ठीक है, 339, 3412 45, 5000 इंटो 3, 15,000 बस अब आपको balance निकालना इन दोनों बची भी मशीन होगा balance carried down 2nd और 3rd क्योंकि पहली वाली बिक चुकी है ठीक है, 2nd का balance 36 minus 8 36 में से 8 जाएगा तो आपके बास बचेगा 28, यह तो 2nd का balance बचा और यह तो अभी लिया है 1,00,000 minus 15,000 85,000 बस अब आपको इस का total लगा देना है यहाँ से total कर लो 60, 36, 1,500,000 1,98,500 total आगया तो आपका विटा इस तरीके से यह final question ready हो जाता है I hope आपको समझ में आया होगा थोड़ा सा अच्छे level का question है तो आपको इसको 2-3 बार वीडियो एक बार चेक करना पड़ेगा ताकि आपको कोई भी confusion ना हो, कोई भी problem ना हो still कोई और समस्या आ रही है तो मुझे comment में बता देना कल हम लोग एक question और करेंगे ऐसा ही बड़ी आसा एक सवाल और कराऊँगा ताकि तुम्हारा SLM बिल्कुल strong हो जाए बट आज आप अपनी book में से practice जरूर कर सकते हो कोई भी question straight line method का तुम्हें दिक्कत नहीं आएगी करने की कोशिश करो, start करो 2-3-4 question अच्छा से करके देखना इस video को repeat देख सकते हो ताकि concept बिल्ड हो जाए Thank you so much guys for joining in कल मिलते हैं कुछ और नई चीज़ों के साथ Till then take care, see ya, bye bye